The Swarm is known as La Nuit summarised 2020 में आई फ्रेंच फिल्म the swarm एक Horror ड्रामा फिल्म है, जिसका कुल रन टाइम है एक घंटा चालीस मिनट। फिल्म को आईएमडीबी पर 5.3 की रेटिंग मिली है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Just Philippot ने। फिल्म की शुरुआत में एक लड़की दिखाई जाती है जिसका नाम Virginie होता है। ये लड़की locust को ग्रो करके बेचती है और हम देखते हैं उसका कस्टमर उसके पास आता है, जिससे वो लड़की वह locust की क्वालिटी और स्वाद की जांच करवाती है। इस कस्टमर को locust का स्वाद बहुत पसंद आता है, लेकिन उनकी संख्या काफ़ी कम होती है, जिसके कारण वो कस्टमर गुस्सा हो जाता है और वह कहता है, मैं अगली बार तुम्हारे पास नहीं आऊँगा। फिर Virginie अपने दोस्त करीम को कॉल करती है और वह उससे मदद मांगती है, क्योंकि उसके ग्राहकों ने locust को ख़रीदने से इनकार कर दिया था। अगले सीन में Virginie की बेटी Laura दिखाई देती है, जिसके क्लासमेट्स अजीब वीडियो ऑनलाइन पोस्ट करके उसको चिढ़ा रहे थे, क्योंकि उसकी माँ locust का व्यापार करती है। इस वजह से Laura बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वह उस लड़के को पीटना शुरू कर देती है जिसने उस वीडियो को पोस्ट किया था। Virginie उसे सही समय पर वहां आकर रोक लेती है और अब वह अपनी बेटी को अपने साथ घर ले जाती है, लेकिन Laura अभी भी बहुत गुस्सा थी। फिर Virginie उससे कहती है, मैं सभी locust को बेचने जा रही हूँ, बाद में हम भी कहीं और चले जाएंगे इस शहर को छोड़कर, फिर हमारे जीवन में ऐसे मैटर नहीं उठेंगे। Laura को Virginie के शब्दों पर ट्रस्ट होता है। अगले दिन हम देखते हैं कि एक ग्राहक locust को ख़रीदने के लिए Virginie के पास आता है, लेकिन वह उन locust की बहुत कम कीमत दे रहा था, इसलिए Virginie उसे वहाँ से भगा देती है। वह गुस्से में थी, जिसके कारण वह वहाँ जाकर locust के घोंसलों को नष्ट करने लग जाती है। फिर ऐसा करते हुए उसका पैर स्लिप हो जाता है और वो गिरकर बेहोश हो जाती है। जब वो होश में आती है तो वो देखती है कि उसके घाव पर locust बैठी है और ये देखकर उसको बहुत अजीब लगता है, क्योंकि locust तो केवल प्लांट्स ईटिंग करते हैं, तो वो खून क्यों चूस रहे थे। उसके घाव पर locust बैठी थी, इसलिए उसका घाव और ज़्यादा इन्फेक्टेड हो जाता है। अगले दिन वह करीम के पास जाती है और कस्टमर के बारे में पूछती है। फिर करीम उसको बताता है कि वो पहले वाला कस्टमर भी मेरे कहने पर ही तुम्हारे पास आया था, लेकिन अब वो नाराज़ हो गया है। Virginie वापस पहुंचकर वह फिर से उस locust फील्ड में चली जाती है और वह चौंक जाती है, क्योंकि वहाँ locust की संख्या बढ़ गई थी और उन locust का आकार भी बढ़ गया था। इसके बाद नेक्स्ट डे वो फिर से locust के फील्ड में जाकर देखती है। वह और भी हैरान होती है क्योंकि उनकी संख्या दुगनी हो गई थी। अब Virginie समझ चुकी थी कि ये सभी locust उसके खून के कारण नंबर और साइज़ में बढ़ रही थी, इसलिए वह अपने हाथ की पट्टी हटाकर फिर से locust को अपना ब्लड फीड करवाती है। इससे उसे काफ़ी दर्द होता है, इसके बावजूद वह ऐसा करती है।
अब हम देखते हैं कि वह अपने हाथों से लोकस्ट के डंक को निकालने की कोशिश कर रही थी, जिसमें उसे तेज़ दर्द हो रहा था। और अगले दिन जब वह फिर से उस फील्ड में जाती है तो वह देखती है कि लोकस्ट की संख्या और उनका आकार और बढ़ गया था। लोकस्ट के साइज़ और संख्या बढ़ जाने के कारण Virginie उनके लिए एक और फील्ड बनाती है। Virginie का बेटा उन्हें देखने के लिए दूसरे लोकस्ट के फील्ड की खिड़की में झांकता है, लेकिन Laura बहुत गुस्से में होती है क्योंकि उसे अब पता चल गया था कि वे कहीं और माइग्रेट्स नहीं करने जा रही हैं। अब Virginie का बेटा लोकस्ट में से कुछ को अपने कमरे में रखने के लिए जाता है। उस लड़के ने उन लोकस्ट को ऐसे स्थान पर रखा था जहां पुराने लोकस्ट रखे थे। अगले ही पल हम देखते हैं कि नई लोकस्ट ने पुरानी लोकस्ट को खा लिया था। अब हम फिर से Virginie को देखते हैं जब फिर से लोकस्ट को अपना खून फीड करवा रही थी। इसके बाद वो फिर से करीम के पास जाती है और कस्टमर के बारे में उसको बोलती है, लेकिन करीम उसे बताता है उसके कस्टमर उसे बहुत कम पेमेंट देंगे, तो वह उसके लिए मना कर देती है। अब वह अपने ओल्ड कस्टमर से संपर्क करती है। जब वह आदमी लोकस्ट की क्वालिटी के बारे में पूछता है तो वह बताती है कि ये पहले की तुलना में बहुत बेहतर है। फिर वह आदमी सब लोकस्ट को ख़रीद लेता है। फिर Virginie घर लौट जाती है और बहुत सारा ब्लड ऑर्डर करती है जिससे वह लोकस्ट को फीड करा सके। फिर अगले सीन में हम देखते हैं एक लड़का ब्लड लेकर पहुंचता है तो वो लड़का Virginie से पूछता है, तुम इतनी ब्लड अमाउंट का क्या करोगी? Virginie उसे बताती है कि मैं इसे लोकस्ट को उनके भोजन के रूप में दूंगी। तो वह लड़का इस बात पर हंसता है और उसे इग्नोर कर देता है। बाद में हम देखते हैं कि Virginie एक एक करके लोकस्ट को खून परोस रही थी। फिर सीन में Laura दिखती है जहां उसका दोस्त उससे मिलने जाता है। उसका दोस्त Laura से कहता है कि मैं हाल ही में तुम्हारे घर गया था और मैंने देखा कि वहाँ फील्ड्स में लोकस्ट बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही थी, क्या तुम इस शोर से परेशान नहीं होती? Laura उस पर एक शब्द भी नहीं बोलती, लेकिन Laura को काफ़ी गुस्सा आ जाता है। इसके बाद वह लोकस्ट के फील्ड में चली जाती है और वह लोकस्ट का सारा फील्ड उजाड़ देती है। नतीजतन सभी लोकस्ट उस फील्ड से बाहर निकल जाती है। वो लोकस्ट यहाँ उसके भाई पर हमला करती है, लेकिन उसका भाई कार में था इसलिए वह बच जाता है, लेकिन वो सभी लोकस्ट उसके भाई की बकरी पर हमला कर देती है, जिस कारण गोट वहाँ से भाग जाती है। घर आने पर Virginie का बेटा उसे लोकस्ट के बारे में बताता है और बाद में Virginie Laura और उसके भाई को घर पर रहने को बोलती है और वह Laura के फ्रेंड को भी उसके घर लौटने के लिए कह देती है। ऐसा करने के बाद Virginie अपने बेटे के गोट को खोजने के लिए कार लेकर निकल जाती है। थोड़ी दूर जाने पर Virginie को वो गोट दिख जाती है, लेकिन ये क्या, लोकस्ट ने तो उसका बुरा हाल कर दिया था। Virginie के बेटे ने घर लौटते ही अपनी माँ से पूछा, क्या तुम्हें वह बकरी मिली? Virginie जवाब देती है, नहीं, हो सकता है वो कहीं भाग गया हो। इस बीच वह Laura को देखती है जो अजीब तरीके से व्यवहार कर रही थी और वह बहुत डरी हुई थी। तो Virginie समझ जाती है कि Laura ने ही लोकस्ट के फील्ड को बर्बाद कर दिया था।
अब वह गुस्से में Laura को एक कमरे में बंद कर देती है। इसके साथ वह यह भी कहती है, तुम्हें अब घर पर ही रहना होगा। यह सुनकर Laura और भी डर जाती है। अगले दिन हम देखते हैं कि Virginie Laura के लिए काफ़ी बुरा महसूस कर रही थी, इसलिए वह उससे दोस्ताना लहजे में बात करती है और वह उसे फैमिली पिकनिक पर जाने के लिए भी कहती है। अगले सीन में वे बीच के किनारे नजर आ रहे हैं, जहां Laura देखती है कि उसकी माँ की बॉडी पर कई चोटें आई हैं। Laura इसके बारे में Virginie से पूछती है, लेकिन वह उसके सवालों को अनदेखा कर देती है। दरअसल लोकस के खून चूसने से Virginie का शरीर जख्मी हो गया था। वे इस पिकनिक पर खूब एंजॉय करते हैं। जैसे ही वे घर पहुंचते हैं तो वहां Virginie ने अपने दोस्त करीम की मदद से Laura के लिए एक सरप्राइज गिफ्ट की योजना बनाई थी, जहां Laura अपनी नई स्कूटी को देखकर खुश हो जाती है। Virginie यह सब Laura को खुश करने के लिए कर रही थी। अगले दिन हम देखते हैं कि Virginie ने अपना ध्यान फिर से अपने काम पर लगा दिया था, लेकिन जब वह ब्लड का ऑर्डर देती है तो उसे बताया जाता है कि लाइसेंस न होने के कारण उसे ब्लड नहीं दिया जा सकता। इसी बीच कुछ लोग लोकस्ट का फील्ड बनाने के लिए वहां पहुंच जाते हैं और Virginie ने ही उन्हें वहां बुलाया था। जगह कम होने के कारण वह अपने घर का पेड़ काटने लगती है तो उसका बेटा पेड़ को काटने से मना कर रहा था, इसलिए वह इस बात से काफ़ी नाराज़ हो जाती है। और बाद में Virginie लोकस्ट को खिलाने के लिए अपना खून निकाल रही थी तो उसका करीम दोस्त ये सब देखकर Virginie से कहता है कि तुम्हारा धंधा बड़ा अजीब है, और Virginie इसके लिए बैड फील करती है और वह उससे कहती है, तुम्हारा यहाँ आना मुझे परेशान करता है, अगर आप अगली बार आए तो मुझे कॉल करके आना। करीम इस बात पर निराश होकर वहाँ से चला जाता है। Virginie बहुत चिंतित थी क्योंकि वह ब्लड की व्यवस्था करना चाहती थी, लेकिन इसकी व्यवस्था नहीं हो पा रही थी। इसी बीच उसे कुत्ते के भौंकने की आवाज़ सुनाई दी। वह उस कुत्ते को पकड़ती है और लोकस्ट के फील्ड में डाल देती है। सभी लोकस्ट उस कुत्ते को जल्दी ही खा जाती हैं। अगली सुबह हम देखते हैं कि जब Virginie वहां से कुत्ते का खून साफ कर रही होती है तब उसकी बेटी Laura वहां आ जाती है, लेकिन Virginie ने उसे वहां प्रवेश करने से मना कर दिया था। फिर Laura उससे कहती है, कुछ कस्टमर बाहर आ गए हैं, यानी Virginie का कारोबार दिन ब दिन तरक्की करता जा रहा था, इसलिए वह रात में एक जंगल में जाती है और वह वहां से एक गाय का शिकार करती है ताकि वह लोकस्ट के लिए गाय के खून ले सके। अगली सुबह पता चलता है कि Virginie के बेटे को कैंपिंग के लिए कहीं जाना था और Laura Virginie को जगाती है, लेकिन वह Laura से कहती है कि अपने भाई को बस स्टॉप पर छोड़ दो। Laura अपने भाई को बस स्टॉप पर छोड़ देती है, लेकिन वह और उसका भाई दोनों परेशान थे क्योंकि वे दोनों सोचते हैं कि उस माँ के पास ज़रूर कुछ इशू है जो वह साझा नहीं कर रही है। Laura अपने घर लौटने पर अपनी माँ को खोजती है, लेकिन वह उसे कहीं नहीं मिलती। तो वह लोकस्ट के फील्ड में चली जाती है जहां उसकी माँ लोकस्ट को ब्लड फीड करा रही थी और उसकी बॉडी पर लोकस्ट ही लोकस्ट थी। ये देखकर वह डर गई।
वह घर में जाकर करीम को मैसेज भेजती है। करीम जब घर आता है तो वो Virginie को बुरी स्थिति में पाता है और वह उन्हें अपने घर में ले जाता है। करीम अपने घर आ रही Laura से कुछ सवाल पूछ रहा था। इसी बीच Virginie वहां आ जाती है और वह Virginie से भी कई सवाल पूछता है, लेकिन Virginie उसे कोई जवाब नहीं देती, जिस पर करीम उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। और इसके बाद अपनी बेटी के मना करने के बावजूद भी Virginie वहाँ से अपनी बेटी Laura को लेकर चली जाती है। बाद में पता चलता है जिस कुत्ते को टिड्डियों को परोसा गया था उस कुत्ते का मालिक उसे खोजते हुए यहाँ आ गया था। जब वह उस लोकस्ट के फील्ड में प्रवेश करता है तो लोकस्ट के झुंड को देखकर भयभीत हो जाता है और वह वहीं गिर जाता है। अब सब लोकस्ट उस आदमी का मांस खाने लगी थी। करीम उनके घर Virginie और Laura को छोड़ने आया था, इसलिए वह लोकस्ट के फील्ड को देखने के लिए अंदर चला गया, जहां करीम उस आदमी के शव को देखकर घबरा गया। जैसे ही Virginie करीम को थैंक्स बोलने के लिए बाहर आती है तो उसे पता चलता है कि अब करीम को सारी वास्तविकता का पता चल गया है, लेकिन Virginie को इस बात की जानकारी नहीं थी कि उसने एक लाश देखी है। वह सोचती है कि यह Laura है जिसने उसे सब कुछ बता दिया था। यहाँ से Virginie Laura के पास जाती है। उधर करीम अपनी कार की डिक्की से फ्यूल टैंक लेता है और सभी फील्ड्स में आग लगा देता है, जिस कारण लोकस्ट फील्ड में आग लग जाती है और बहुत से लोकस्ट वहाँ से बाहर आने लगती हैं। फिर Virginie और Laura लगी आग को देखे हुए वहाँ पहुँचते हैं और Virginie अगले ही पल आग को बुझाने लगती है। अब सभी लोकस्ट उनके पीछे आने लगे थे और वो खून के प्यासे थे। ये देख करीम Laura को लेकर अंदर चला जाता है, घर की सभी लाइट्स ऑफ कर देता है, लेकिन Virginie उस आग को बुझाने की अभी तक कोशिश कर रही थी। इस बीच वह अपनी बेटी Laura की आवाज़ सुनती है तो वह सब कुछ छोड़ के घर के अंदर जाती है तो वह ये देखकर चौंक जाती है कि सभी लोकस्ट ने करीम की बॉडी को खा लिया है और Laura वहाँ से भाग निकली थी। Laura दौड़ते हुए एक जंगल में पहुँचती है, लेकिन लोकस्ट अभी भी उसके पीछे थी। वह अचानक से वहाँ एक नदी देखती है और वह पानी में कूद जाती है। तभी वो देखती है कि वहाँ एक बोट थी जिसको Laura अपने ऊपर ढक लेती है। सभी लोकस्ट अभी भी उसके ऊपर आ रही थी और इसी बीच Virginie उसका पीछा करते हुए वहाँ आ जाती है। अब Virginie खुद को चोट पहुँचाते हुए अपने चेहरे पर अपना खून लगा लेती है ताकि सभी लोकस्ट उसकी ओर अट्रैक्ट हो जाए और उसकी बेटी Laura बच जाए। और आगे हम देखते हैं कि होता भी ऐसा ही है, सभी लोकस्ट Virginie की ओर आकर्षित हो जाते हैं। अब Laura देखती है कि सभी लोकस्ट यहाँ से ख़त्म हो चुके हैं और वो सोचती है कि शायद उसकी माँ मर चुकी है।
फिर वो तुरंत बोर्ड को दूर फेंकते हुए अपनी माँ की तलाश शुरू कर देती है। अंत में वह अपनी माँ को जीवित देखकर बहुत खुश होती है। दोनों माँ बेटी एक दूसरे से लिपट जाती हैं और फिल्म इसी सीन पर एंड होती है। फिल्म का बजट था 28 लाख यूरो और फिल्म को लिखा था जेरोम जिनिव्रे और Franck Victor ने। मुख्य किरदार निभाए थे सुलियान ब्राहिम, सोफियान केम्स और मैरी नाबोन ने। फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन था दो लाख अस्सी हज़ार छः सौ इकसठ अमेरिकी डॉलर।